आठ चार सौ चार सौ चार सौ। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका Maths का सवाल हो या Physics, Chemistry, Biology का, आपके हर डाउट, हर question का मिलेगा तुरंत वीडियो solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फोन में डाउटनट का आठ चार सौ चार सौ चार सौ व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको बस फोटो खींचनी है, उसे क्रॉप करना है और पाँच सेकंड में आपको उसका वीडियो solution मिल जाएगा। क्लास छह से बारह, IIT-JEE, NEET, CBSE boards और सभी स्टेट बोर्ड्स के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी Doubts को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
नमस्कार विद्यार्थियों, कैसे हैं आप। आइए हमारे इस YouTube channel online classes by S L Jat पर आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आज की जो हमारी क्लास है वह है Pravah Karyapustika गणित कक्षा छः एवं सात के अंतर्गत कार्यपत्रक छियालीस। आज की क्लास में हम कार्यपत्रक छियालीस को हल करेंगे जो पेज नंबर चौंसठ पर है। आइए शुरू करते हैं। कार्यपत्रक छियालीस, इसमें दक्षताएं दशमलव भिन्नों के स्थानीय मान को समझ सकें। तो विद्यार्थियों, आज की क्लास में हम दशमलव भिन्नों के स्थानीय मान को समझेंगे, सीखेंगे, उनका अभ्यास करेंगे। पहला सवाल है, नीचे दी गई तालिका में संख्या लिखें। अब ये जो नीचे तालिका दे रखे हैं इसमें हमें संख्या लिखनी है। क देखिए, एक सैकड़ा, दो दहाई, चार इकाई, तीन दशांश। ख है तीन सैकड़ा, दो दहाई, सात दशांश। ग है पाँच सैकड़ा, तीन दहाई, चार इकाई, आठ दशांश। अब इसमें हमें सैकड़ा, दहाई, इकाई, दशांश और बनने वाली संख्या हमें यहाँ लिखनी है। क देखिए, क में है सैकड़ा कितना है एक, तो हम यहाँ लिखेंगे एक। दहाई कितना है दो, तो हम यहाँ लिखेंगे दो। इकाई कितना है चार, तो हम यहाँ लिखेंगे चार। दशांश कितना है तीन, तो हम यहाँ लिखेंगे तीन। तो इससे संख्या क्या बनेगी एक सौ चौबीस दशमलव तीन, एक सौ चौबीस दशमलव तीन। ठीक है विद्यार्थियों, ख देखिए, ख में है तीन सैकड़ा, यानी सैकड़ा में हम लिखेंगे तीन। दो दहाई, दहाई में हम लिखेंगे दो। सात दशांश, दशांश में लिखेंगे हम सात। अब यह इकाई में कुछ नहीं है तो हम क्या लिखेंगे जीरो। संख्या क्या बनेगी तीन सौ बीस दशमलव सात, तीन सौ बीस दशमलव सात। ग है, देखिए सैकड़ा कितना है पाँच, तो पाँच सैकड़ा।
दहाई कितना है? तीन, तीन दहाई। इकाई कितना है? चार, चार इकाई। दशांश कितना है? आठ, यानी आठ दशांश। संख्या क्या बनेगी? पाँच सौ चौंतीस दशमलव आठ, पाँच सौ चौंतीस दशमलव आठ। ठीक है विद्यार्थियों, ये था पहला सवाल। चलिए आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों। अगला जो सवाल है, सवाल नंबर दो, सेमी के रूप में लिखिए। सेमी यानी सेंटीमीटर में लिखना है। ये मिमी में दे रखा है, तो विद्यार्थियों मिमी में आपको ध्यान रखना है कि दस मिमी बराबर एक सेमी, यानी एक सेंटीमीटर में दस मिमी होते हैं, ये हमें ध्यान रखना है। कहें तीन मिमी या तीन मिलीमीटर, तीन मिमी बराबर क्या होगा बताओ? जीरो दशमलव तीन सेमी बराबर जीरो दशमलव तीन सेमी। ख है बयालीस मिमी, तो यह होगा बराबर चार दशमलव दो सेमी। ग है एक सौ अठारह मिमी, तो ग्यारह दशमलव आठ सेमी। अगला है ग तीन सेमी चार मिमी तो बराबर तीन दशमलव चार सेमी। चौरासी मिमी आठ दशमलव चार सेमी। चाहे अठारह सेमी आठ मिमी, तो ये होगा अठारह दशमलव आठ सेमी। ठीक है विद्यार्थियों, इस प्रकार से हमने सेमी में बदला। अगला सवाल है तीसरा, दशमलव संख्याओं के अंकों का स्थानीय मान लिखें। अब ये जो दशमलव संख्या दे रखी है इनके अंकों का स्थानीय मान लिखना है। देखिए सैकड़ा, दहाई, इकाई और दशांश। अब यहाँ दशमलव संख्या है चार सौ इकतीस दशमलव सात, तो सैकड़ा पे है, देखिए इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा पे चार, तो यहाँ पे हो जाएगा चार सौ। दहाई पे कितना है तीन, तो यहाँ हो जाएगा तीस। इकाई पे कितना है एक, तो यहाँ हो जाएगा एक। और दशांश कितना है सात, यानी सात बटा दस। ठीक है विद्यार्थियों, इस प्रकार से भी हम लिख सकते हैं, इनका स्थानीय मान लिख सकते हैं। या हम चार सैकड़ा, तीन दहाई, एक इकाई और सात दशांश इस प्रकार से भी हम लिख सकते हैं।
अगला है नौ सौ तेईस दशमलव दो, तो इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा पे है नौ, तो यहाँ होगा नौ सौ, दहाई पे है दो यानी यहाँ होगा स्थानीय मान बीस, इकाई पे है तीन तो इसका स्थानीय मान होगा तीन, दशांश पे है दो, इसका स्थानीय मान होगा दो बटा दस। अगला है छः सौ एक दशमलव तीन, तो सैकड़ा पे है छः, तो यहाँ होगा छः सौ, दहाई पे जीरो, इकाई पे एक, दशांश पे तीन यानी तीन बटा दस। ठीक है विद्यार्थियों, ये इस प्रकार से इनका हमने स्थानीय मान लिखा, आप भी इस प्रकार से इनका स्थानीय मान लिख सकते हैं। चलिए विद्यार्थियों अगला आगे बढ़ते हैं। अगला जो सवाल है सवाल नंबर चार, निम्न को दशमलव के रूप में लिखें। ये जो दे रखी है दशमलव का विस्तारित रूप दे रखा है, संख्याओं का विस्तारित रूप दे रखा है, इन्हें हमें दशमलव के रूप में लिखना है। क है बत्तीस प्लस दो बटा दस प्लस पाँच बटा सौ, देखिए तो ये इसका क्या होगा बत्तीस दशमलव दो पाँच, बत्तीस दशमलव दो पाँच। ख है तीन बटा दस प्लस सात बटा सौ प्लस छः बटा एक हज़ार, इसका क्या होगा जीरो दशमलव तीन सात छः, जीरो दशमलव तीन सात छः। अगला है ग एक बटा दस प्लस सत्ताईस प्लस दो बटा सौ, इसका क्या होगा सत्ताईस दशमलव एक दो, सत्ताईस दशमलव एक दो। अगला है ग इकतीस बटा सौ प्लस दो बटा दस प्लस ग्यारह। अब यहाँ देखिए ये तो हो जाएगा ग्यारह दशमलव दो और ये होगा दशमलव तीन एक और यहाँ होगा दशमलव दो जीरो, तो इन्हें ये जुड़ जाएंगे आपस में तो हो जाएगा दशमलव पाँच एक, ग्यारह दशमलव पाँच एक। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए आगे अगला सवाल, सवाल नंबर पाँच हल करें। अब हमें इन्हें हल करना है। तो विद्यार्थियों ये जोड़ दे रखी है, ये घटाव दे रखी है, हम जोड़ करेंगे। देखिए हम अलग पेज पे जोड़ कर लेते हैं। जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन ये लिखा, यह है दो दशमलव पाँच, दो दशमलव पाँच। ये ध्यान रखना दशमलव से आगे इकाई के हिसाब से चलता है, दशमलव से दशांश, शतांश, सहस्त्रांश, इस प्रकार से एक एक अंक बढ़ते हैं। ये जीरो दशमलव जीरो जीरो सात, तो जीरो दशमलव जीरो जीरो सात, दशमलव हमें एक सीधी में रखना है, ये हमें ध्यान रखना है। इनकी जोड़ करनी है, सात में तीन जोड़ेंगे, सात और तीन दस, दस का जीरो हासिल लगा एक, एक का एक, और ये पाँच का पाँच, दशमलव की जगह दशमलव, ये और ये दो, दो दशमलव पाँच एक ज़ीरो। क्या आया? दो दशमलव पाँच एक ज़ीरो। ठीक है विद्यार्थियों, ये हमने जोड़ की। अगला है ख, दो दशमलव दो नौ माइनस जीरो दशमलव सात पाँच, तो ये हमें घटाव करनी है, हम अलग पेज पे घटाव कर लेते हैं। दो दशमलव दो नौ और इसमें जीरो दशमलव सात पाँच घटाना है, जीरो दशमलव सात पाँच घटाना है। नौ में से पाँच घटाएंगे तो बचेगा चार, दो में से सात नहीं घटे, यहाँ से हम उधार लेंगे, यहाँ बचेगा एक, यहाँ हो जाएगा बारह, बारह में सात घटाएंगे तो बचेगा पाँच, और ये दशमलव लगाया और एक में से जीरो घटाएंगे तो एक, एक दशमलव पाँच चार। क्या आया? एक दशमलव पाँच चार। ठीक है विद्यार्थियों, इस प्रकार से हमने इस सवाल को भी हल किया। तो विद्यार्थियों, आज की क्लास में हमने कार्यपत्रक छियालीस को हल किया। आप भी इस कार्यपत्रक को समझ कर हल कीजिए। विद्यार्थियों, आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे इस YouTube channel online classes by S L Jat को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाए। आप अधिक से अधिक विद्यार्थियों मित्रों तक हमारे वीडियो शेयर जरूर कीजिए और नीचे दिए गए कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली क्लास में नए वीडियो नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.